रोटी और चावल दोनों ही हमारे भोजन में मुख्य हैं। rice vs roti एक बहुत ही common और controversial subject है। ये दोनों अनाज दुनिया के कई हिस्सों में मुख्य भोजन है। रोटी गेहूं से तैयार आटे से बनाई जाती है और चावल के दानों को रिफाइन कर चावल तैयार किए जाते हैं जो कि हल्के होते हैं। लोग diabetes, obesity जैसी बीमारी का मुख्य कारण चावल को मानते हैं। क्या यह वास्तव में सच है? तो चलिए जानते हैं कि रोटी या चावल में से कौन सी चीज़ बेहतर है। न्यूट्रिएंट्स की बात करें तो वन बाई थ्री कप चावल में कुल एनर्जी 80 कैलोरी होती है। इसके अलावा इसमें 1 ग्राम प्रोटीन, 0.1 ग्राम फैट और 18 ग्राम कार्बोहाइड्रेट होते हैं। ब्राउन राइस की तुलना में व्हाइट राइस में कम फाइबर होता है। वहीं एक छोटी यानी कि 6 इंच की चपाती या रोटी में 71 कैलोरी एनर्जी होती है। रोटी में 3 ग्राम प्रोटीन, 0.4 ग्राम फैट और 15 ग्राम कार्बोहाइड्रेट होते हैं, जिसमें 2 ग्राम फाइबर भी शामिल है। रोटी कैलोरी में कम होती है और अधिक प्रोटीन और फाइबर प्रदान करती है, जिसके कारण आपका पेट लंबे समय तक भरा रहता है। डायबिटिक पेशेंट और ओबेस पर्सन के लिए रोटी एक बेहतर चॉइस है। विटामिन्स की बात करें तो चावल और चपाती दोनों फोलेट प्रदान करते हैं। फोलेट एक water soluble B complex vitamin है जो डीएनए बनाने और नई कोशिकाओं को बनाने के लिए आवश्यक है, जिसमें रेड ब्लड सेल्स भी शामिल है, जो आपके पूरे शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन करती है। Folate neural tube birth defect को रोकने में भी मदद करता है, इसीलिए यह उन फीमेल्स के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है जो प्रेग्नेंट है। वैसे चावल रोटी की तुलना में फोलेट का एक बेहतर सोर्स है। आइए अब बात करते हैं मिनरल्स की। प्रत्येक रोटी में लगभग 6% फॉस्फोरस, 5% मैग्नीशियम, 2% आयरन और 1% कैल्शियम होता है। इसके अलावा हर 20 ग्राम गेहूं के आटे में लगभग 190 मिलीग्राम सोडियम होता है, जबकि एक कप चावल में मैग्नीशियम, पोटेशियम और फास्फोरस की मात्रा रोटी की तुलना में कम होता है। चावल में आयरन की मात्रा रोटी के ही बराबर होती है, जबकि चावल में कैल्शियम और सोडियम नहीं होता। फास्फोरस किडनी के कार्य और सेल्स की रिपेयर के लिए महत्वपूर्ण है। रेड ब्लड सेल्स के निर्माण के लिए आयरन की आवश्यकता होती है और मैग्नीशियम आपके ब्लड प्रेशर और ब्लड शुगर के स्तर को नॉर्मल करने में मदद करता है। प्रोटीन की मात्रा की बात करें तो रोटी में प्रोटीन की मात्रा चावल की तुलना में बहुत अधिक होती है, लेकिन अगर प्रोटीन की क्वालिटी की बात करें तो राइस प्रोटीन बेटर होता है क्योंकि इसमें लाइसिन जैसे इसेंशियल अमीनो एसिड्स मिलता है। इसके अलावा चावल ग्लूटेन फ्री है, जबकि गेहूं में ग्लूटेन होता है, जिसका सेवन सीलिएक डिजीज के पेशेंट्स द्वारा नहीं किया जा सकता। इन सब के अलावा चावलों में रोटी से ज़्यादा स्टार्च होता है जो कि पचाने में आसान होता है। चावल में लोअर डाइटरी फाइबर्स होता है, जबकि रोटी में प्रोटीन और फाइबर की मात्रा ज़्यादा होती है।
क्योंकि चावल में स्टार्च होता है तो यह पचाने में आसान होते हैं, लेकिन रोटी पचने में ज़्यादा समय लेती है। यही वजह है कि रोटी ब्लड शुगर लेवल नियंत्रित रखने में मददगार है। चावल पचने में आसान होता है क्योंकि इसमें फाइबर्स कम होते हैं। इस प्रकार डायरिया, इंडाइजेशन के लिए चावल एक अच्छा विकल्प है। जो लोग अपने diabetes और डाइट प्लान मैनेज करते हैं, उनके लिए पूरी गेहूं की रोटी खाना एक बेहतर विकल्प है। सफ़ेद चावल में रोटी की तुलना में एक हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है, जिसका अर्थ है यह ब्लड शुगर को और अधिक तेजी से बढ़ाता है। अधिक वजन वाले और मोटे लोगों के लिए रोटी एक बेहतर विकल्प है क्योंकि इसमें अधिक फाइबर होते हैं। इस प्रकार न्यूट्रिएंट वाइज अगर देखें तो रोटी चावल की तुलना में ज़्यादा हेल्दी है। But brown rice white rice के लिए एक अच्छा रिप्लेसमेंट हो सकता है, जो लगभग सभी सूक्ष्म पोषक तत्वों या मैक्रोन्यूट्रिएंट को बरकरार रखता है।